कच्छुए सडी स्रुपर का एक समोह जिसे टेस्टोडाइन के नाम से जाना जाता है इसकी विसेशता मोख्य रूप से उनके पचलियों से बिक्सित एक विसेश खोल है आदूने कच्छुओं को दो प्रमुक समोह में बेवाजित किया जाता है पहला है पिलोरो डीरा जो गर्धन वाले कच्छुए होते हैं और क्रिप्टो डीरा दूसरा जो गर्धन को छपायने वाले होते हैं यानी कड़न को अंदर कर लेते हैं कच्छुए की 360 जीवित और हाल्ही में बिलुक्त परजातियां भी सामिल हैं जिनमें भूमी पर रहने वाले कच्छुएं और मीठे पानी के टेरा पिन भी सामिल हैं वे अधिकांस कुछ महादीपों और समंदर कच्छों के मामले में अधिकांस महासागर में पाए जाते हैं उनका पसंदीदा महासागर ही सबसे सर्वसरिष्ट माना जाता है और अन्ड एमरिनियोटेस सरी सरफ पंची और इस्तंदारी की तरह वे हवा में सांसें लेते हैं और पानी के बेतर अंडे नहीं देते हलंकि कई पिरजातियां पानी में या उसके आसपास रहती हैं कच्छों के खौल अधिकतर हड़ी के बने होते हैं उपरी भाग गुम्बदार कवच है जबके निचला भाग चप्टा प्लास्ट्रों या पहली प्लेट है इसकी बहारी सत्य केराटेन, बाल, सींग और पंजों की सामगिरी से बने सलकों से धकी होती है कवच की हड़ीयां पचलियों से बिक्सित होती हैं जो बगल में बढ़ती हैं चवड़ी सपाट प्लेटों में बिक्सित होती हैं जो शरीर को ढखने के लिए जोड़ जाती हैं कच्छुए एक्टो थर्म यानि थंडे खून वाले होते हैं जिसका अर्थ है उनके आंतरिक तापमान उनके प्रत्य अच्छे बातावरं के साथ बदलता रहता है वे आम तोर पर अफसरवादी और सरवाहारी होते हैं और मुख्य रूप से सेमित गतिविदियों बाले पोधो और जानवर पर अपना भोजन व्यप्त करते हैं कई कच्छुए मौसमी तोर पर छोटी दूरी की यात्रा ही तै करते हैं समंद्री कच्छुए एक मात्र ऐसे सरी सरफ है जो किसी पसंदीदा समंद्री तट पर अपना अंडे देने के लिए लंबी दूरी तै करते हैं कच्छुए दुनिया बढ़के मित्कों के लोक कथाओं में दिखाई देते हैं कुछ इस्थलिये और मीठे पानी की प्रजातियों को ब्यापक रूप से पालतू जानवर की रूप में रखा जाता है कच्छों का सिकार उनके मास पारंपरेंग के चिकत सामय उप्योग और उनके खोल के लिए किया जाता है समंदुरी कच्छों अक्सेद मचली पकड़ने की जालें फसकर अक्सेद दुरगटना वर्स मारे जाते हैं दुनिया भर में कच्छों के आवास नस्ट हो रहे हैं इन दवावों के परिराम स्वरूप कई प्रजातिया बिलुप्त भी हो गई हैं कच्छों की सबसे बड़ी जीवित प्रजाती चौथी सबसे बड़ी लैदर वेक कच्छों है जिसकी लंबाई 2.7 मीटर 8 फिट 10 इंच से अधिक हो सकती है और इसका बजन 500 किलोग्राम यानी 1100 पाउंड से अधिक हो सकता है सबसे बड़ा ग्यात कच्छों आर्चलोन इस्चिरोज है जो इनक लेट के किरिटेसिया से समंदरी कच्छों था जिसकी लंबाई 4.5 मीटर 15 फिट के आसपास और चोड़ाई समान पंकों के बीच 5.25 मीटर और इसका बजन अनुमानत है 2200 किलोग्राम और 4900 से अधिक हो सकता है झाल